राजस्थान के उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री Diya Kumari सुबह 11 बजे विधानसभा में लेखानुदान पेश करेंगी। अब तक की परंपरा जारी रही तो लेखानुदान 10 से 20 पेज का हो सकता है। 20 साल बाद इस बार वित्त मंत्री के रूप में मुख्यमंत्री बजट पेश नहीं करेंगे। 2004 से 2023 तक वित्त विभाग मुख्यमंत्रियों के पास रहा था। लेखानुदान में पूर्ववर्ती सरकार की अपराध नियंत्रण और वित्तीय प्रबंधन में कमजोरियों पर हमला किया जाएगा। वहीं 450 रुपए में गैस सिलेंडर, पेंशन में 150 रुपए की बढ़ोतरी, गेहूं के एमएसपी मूल्य पर 125 रुपए बोनस, पीएम किसान निधि में 2000 रुपए बढ़ोतरी, ईआरसीपी, पेपर लीक मामलों को लेकर एसआईटी और गैंगस्टर्स पर शिकंजा जैसे प्रयासों का जिक्र होगा। लेखानुदान के प्रावधान लीक नहीं हो, इसीलिए दस्तावेज की छपाई सचिवालय में ही किए जाने की जानकारी है। प्रिंटिंग मशीन पहले ही सचिवालय पहुंच गई थी। वित्त मंत्री ने कहा कि लेखानुदान में संकल्प पत्र के अनुरूप हर वादे को पूरा करने की प्राथमिकता एवं प्रयास होगा। भजनलाल सरकार ने आते ही पूर्ववर्ती सरकार के समय की सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी को 3000 से अधिक पदों की भर्ती रद्द कर दी थी और करीब 5000 राजीव गांधी युवा मित्रों को भी हटा दिया था। सरकार गलत संदेश जाने से बचने के लिए भर्तियों की घोषणा कर युवाओं को तोहफा दे सकती है। वहीं इधर केंद्र सरकार पुरानी पेंशन योजना के पक्ष में नहीं है और नई पेंशन योजना को बदलने की प्रक्रिया शुरू कर चुकी है। भाजपा के संकल्प पत्र में राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना यानी आरजीएचएस के स्थान पर कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में लाने की बात कह चुकी है। इसके अलावा चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना पर भी लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। ऐसे में सरकार इन योजनाओं पर समीक्षा के लिए कमेटी बना सकती है। पीएम मोदी ने चुनावी सभाओं में भाजपा सरकार आते ही वैट दरों की समीक्षा करने की बात कही थी। साथ ही भाजपा विधायक उद्योगों में स्थानीय युवाओं को प्राथमिकता देने के लिए दबाव बना रहे हैं। तो राजस्थान का अंतरिम बजट आज सुबह 11 बजे वित्त मंत्री के रूप में Diya Kumari लेखानुदान पेश करेंगी और माना जा रहा है कि कई बड़ी घोषणाएं आज इस दौरान हो सकती हैं।